मार्केटिंग के लिए या फिर अगर आप कोई अपना बिजनेस रन करते हैं तो आपको डेटा कलेक्शन की सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है, वो भी आपको चाहिए एक्यूरेट डेटा। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आज हम एक टूल को डिस्कस करेंगे जिसके बारे में ऑलरेडी मैंने एक वीडियो में बता रखा है, लेकिन ये टूल अब काफ़ी ज़्यादा अपडेट हो चुका है, तो पहले वाला टूल अभी काम नहीं करता है। इस टूल को हम देखेंगे, बिल्कुल फ्री टूल है। वैसे मार्केट में हज़ारों टूल्स अवेलेबल हैं, आप देखिएगा तो तरह तरह के extractor आते हैं, बट जो वर्क की अगर बात करें और ये टूल काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव्ड आपको एक्यूरेसी के साथ में डेटा देता है, काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है और बिल्कुल फ्री है, एक भी पैसा आपको नहीं लगाना है। तो इसके लिए आपको करना क्या है, आपको आ जाना है अपने क्रोम ब्राउज़र पर और क्रोम ब्राउज़र में आप एक टूल सर्च कर लीजिएगा data miner. तो ये data miner डॉट आई ओ नाम की जो वेबसाइट है, इस वेबसाइट पर आप आइएगा, यहाँ पर आपको मिलेगा add to Chrome, it's free. तो हम इस टूल को कर लेते हैं क्रोम पर ऐड। तो ऐड टू क्रोम पर क्लिक करिएगा और यहाँ पर ऐड एक्सटेंशन पर हम क्लिक कर देते हैं। तो ये टूल हमारा, आप देखिए इसका काफ़ी अच्छा रेटिंग भी है और इसमें प्रॉब्लम बस ये है कि ये थोड़ा सा टेक्निकल है, अगर आप फर्स्ट टाइम यूज करेंगे तो शायद आसानी से ना यूज कर पाएँ। और उसी चीज़ को मैं आज इस वीडियो में आपको बता दूंगा कि किस तरीके से डेटा को आपको निकालना है। तो ये हमारा प्लगइन हो गया है इंस्टॉल और इसको हम पिन कर लेते हैं अपने बुक मार्क में। तो ये हमारा टूल हो गया है स्टार्ट। बट हाँ, ये हमने इसको लॉगिन कर लिया है। अगर इन केस आप लॉगिन नहीं किए हैं तो आप लॉगिन कर सकते हैं, लॉगिन विद गूगल के साथ में आपका ऑप्शन आता है और आप इसको इजीली लॉगिन कर सकते हैं। तो मैंने इसको इंस्टॉल कर लिया है। अब हम क्या करेंगे कि गूगल पर आएंगे और गूगल पर आपको जिस भी निश का डेटा चाहिए, लाइक आप इंस्टीट्यूट का डेटा चाहते हैं, आप किसी कंपनी का डेटा चाहते हैं, रेस्टोरेंट का डेटा चाहते हैं, आप जो भी डेटा चाहते हैं आपको सिंपल गूगल पे वो चीज़ सर्च कर देनी है। लाइक हम आईआईटी कोचिंग का चाहते हैं तो हमने आईआईटी कोचिंग इन लखनऊ हमने टाइप कर दिया और यहाँ पर आप देखिए आपके पास काफ़ी सारा डेटा आ जाएगा। बट इसमें आपको क्या प्रॉब्लम होगी कि आप एक एक नंबर देख करके लिखेंगे, टाइप करेंगे, वो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है, बल्क में तो आप कर ही नहीं सकते हैं। अब इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर सिंपल मोर प्लेसेस पर क्लिक कर देंगे और मोर प्लेसेस पर क्लिक करने के बाद आपको data miner के प्लगइन पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा गूगल लिस्ट स्क्रैप बेसिक 2021। आप केवल और केवल इसी पर क्लिक करिएगा और क्लिक करने के बाद आप इस पेंसिल बटन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप इस चीज़ को एडिट कर पाएंगे। तो लाइक हमें मोबाइल नंबर चाहिए तो यहाँ पर आप देखिए business name, address, phone number, website दिया गया है।
बट ये आपका वर्क नहीं करेगा क्योंकि यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है, आप अगर इस डेटा को देखेंगे तो यहाँ पर हमें कुछ अलग ही जानकारी ये दे रहा है। फ़ोन नंबर की बजाय ये हमें एड्रेस और भी जानकारी बिजनेस की दे रहा है, बट ये हमें तो चाहिए नहीं, हमें चाहिए फ़ोन नंबर। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इस नेविगेशन बटन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से इसको करेंगे हम एडिट। और एडिट करने के बाद में हम ये इजी कॉलम फाइंडर पर क्लिक करेंगे। तो ये मैंने इजी कॉलम फाइंडर पर क्लिक किया और उसके बाद आपको क्या करना है, जो कॉलम आपको चाहिए, लाइक हमें क्या चाहिए, ये मोबाइल नंबर वाला चाहिए, तो इस पर मैं क्लिक कर दूंगा। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आप देखिएगा इतना डेटा आपका हाईलाइट हो जाएगा और सेलेक्ट भी हो जाएगा। उसके बाद आपको कीबोर्ड पर सी प्रेस करना है, सी बटन। सो ये कीबोर्ड पर हमने जस्ट सी प्रेस कर दिया है। सी जैसे ही आप प्रेस करेंगे आप देखिए यहाँ पर आपको आ, आ जाएगा नैरो टू वन एलिमेंट। और ये जब आप करेंगे तो यहाँ पर आपको नीचे काफ़ी सारे ऑप्शन आएंगे। इसमें देखिए आइटम नंबर फोर, हो सकता है आपके केस में कुछ और आए, बट यहाँ पर आप ये देखिएगा कि आपका मोबाइल नंबर किस कॉलम में है और इस तरीके से आप यहाँ पर great you found your item करके आ जाएगा। हम इसको कंफर्म कर देते हैं और इस तरीके से आप देखिए यहाँ पर हमारा ट्वेंटी डेटा क्या हो गया है, अभी मोबाइल नंबर आ गया है, तो यानी कि अब ये प्रॉपर वर्क कर रहा है। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको इसको स्क्रॉल करके इसको सेव भी कर लेना है। और सेव करने के लिए आप इसका कोई नाम चेंज कर सकते हैं, जैसे हम इसको कर देते हैं फाइनल, या फिर आप जो भी नाम लेना चाहें, तो इसका हमने फाइनल नाम दे दिया और डिस्क्रिप्शन जो भी आप देना चाहें, और इसको सेव एज न्यू कर देते हैं, सेव कर देते हैं। और अभी ये रेसिपी हमारी सेव हो गई है। अब हम क्या करेंगे, सिंपल इसको क्लोज कर देंगे और अपने data MINER पे आएंगे और data MINER पर आने के बाद में आपको माई रेसिपीज पर क्लिक करना है। जब आप माई रेसिपीज पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर देखिए फाइनल, हमारा फाइनल वाला है, ये हमने पहले टेस्टिंग के लिए किया हुआ था, बट ये फाइनल वाले पे आपको क्लिक करना है। और जब आप इस फाइनल वाले पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर नेक्स्ट बटन, ये जो आपको दिया गया है, इसको आप क्लिक करिएगा और इस तरीके से आप देखिएगा कि हमारे पास ट्वेंटी रोज एक्सट्रैक्ट हो गई हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको पेज स्क्रैप पे आ जाना है और पेज स्क्रैप करने के बाद माई रेसिपीज पर आइएगा और ये जो हमारा फाइनल कॉपी है इसको सेलेक्ट कर लेंगे हम। फिर हम यहाँ पर स्क्रैप एंड अपेंड पर क्लिक करेंगे और इसको स्क्रैप करते चले जाएंगे। आप देखिए चालीस रो हो गई, फिर आपका साठ रो हो गई, अस्सी रो हो गई। आप, आप पाँच सौ पेजेस, यानी कि लगभग एक पेज में आपका दस डेटा आता है, यानी कि पाँच हज़ार तक का नंबर आप एक महीने में एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। और अगर आप अलग-अलग गूगल अकाउंट का इस्तेमाल करते हैं तो आप अनलिमिटेड डेटा को स्क्रैप कर लेंगे, वो भी बिल्कुल फ्री में और एकदम एक्यूरेट डेटा, क्योंकि गूगल पर जो भी बिजनेस की इंफॉर्मेशन डालता है बंदा वो सही ही डालता है, अदरवाइज वो अपने ही बिजनेस का लॉस करेगा।
तो यहाँ पर देखिए आप बिजनेस नाम, एड्रेस, फ़ोन नंबर और वेबसाइट आ गई है प्रॉपर तरीके से। आप सिंपल इसको डाउनलोड पे क्लिक करिए और जो भी आपको फॉर्मेट चाहिए, क्लिप बोर्ड में करना है, एक्सेल कॉपी पेस्ट, आपको जो करना है आप कर लीजिए और आपकी फ़ाइल डाउनलोड हो जाएगी। और डाउनलोड करने के बाद में आप इस फाइल पर मार्केटिंग कर सकते हैं, व्हाट्सएप और कॉल कर सकते हैं। हम जो हमारा डिजिटल मार्केटिंग कोर्स है इसमें इस तरीके से काफ़ी सारे टूल्स को डिस्कस करते हैं और उन चीज़ों को हम बताते हैं जो कोई भी नहीं बताता है। और हम इस चीज़ पे ज़्यादा फोकस करते हैं कि एक एजेंसी कैसे, एक डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी कैसे वर्क करती है अपने क्लाइंट्स के लिए। जो चीज़ बहुत सारे लोग नहीं बताते हैं वो सारी चीज़ें हम लोग बिल्कुल रिवील कर देते हैं। और आप हमारे यहाँ इंस्टीट्यूट में आइए, हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, जो लोग डिजिटल मार्केटिंग सीख रहे हैं, आप उनसे एक बार इस चीज़ को कंसल्ट करिए कि किस तरीके से हम लोग बिल्कुल नई नई चीज़ें बताते हैं जो शायद ही कोई बताता होगा। बहुत सारे ऐसे टूल्स हैं, इंटरनेट पूरा भरा पड़ा है ऐसे टूल से, ऐसी चीज़ों से जो सब कुछ आपका ऑटोमेट कर देते हैं। एवरीथिंग आप ऑटोमेट कर सकते हो और आप अपने आप में खुद एजेंसी हो। आपको कोई ज़रूरत नहीं है बीस बीस एम्प्लॉयज़, पंद्रह पंद्रह एम्प्लॉयज़ रखने की। आप अकेले दस दस पंद्रह पंद्रह एम्प्लॉयज़ का काम अकेले कर सकते हो और काफ़ी सारा पैसा आप बना सकते हो। तो इस तरीके की टेक्निक्स को लर्न करने के लिए आप मुझे ज़रूर कमेंट करें, हम आपको काफ़ी सारे टूल्स और भी बताने की कोशिश करेंगे। Thank you.